आज हम पढ़ेंगे प्रेमचंद की कहानी ठाकुर का कुआँ में प्रेमचंद द्वारा वर्णित जाति प्रथा और छुआछूत जैसी समस्या के बारे में कि उन्होंने इस कहानी के माध्यम से आ, समाज के सामने जाति प्रथा और छुआछूत जैसी कुप्रथा की समस्या को सामने लेकर आए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस कहानी में चित्रित घटना मात्र एक घटना या प्रसंग नहीं बल्कि दलित जीवन की त्रासदी की अभिव्यक्ति है। इसमें त्रासदी यह है कि अछूतों को ठाकुर या साहू के कुएँ से पानी लेने का अधिकार नहीं है। जैसे कि इस कहानी में आपने देखा है कि जब जोखू है मतलब बीमार है, बहुत ज़्यादा प्यासा है, पानी पीना चाहता है है ना, लेकिन पानी नहीं पी पाता। क्यों? क्योंकि उनके यहाँ का जो कुआँ है उसका पानी गंदा हो गया है है ना, जिसमें से गंदी बू आ रही है। इसीलिए गंगी क्या सोचती है कि गंगी सोचती है कि वो जाएगी ठाकुर के कुएँ से पानी भर के ले आएगी और काफ़ी हद तक वो पानी भर भी लेती है, लेकिन ठाकुर की आवाज़ सुनते ही वो घबरा जाती है और जो पानी उसने भरा होता है वो वापस से कुएँ में गिर जाता है है ना, तो वो घड़ा भी नहीं लेकर आ पाती, ठीक है। तो इस तरीके से जो है इसमें दिखाया गया है कि जो जाति प्रथा है, जो छुआछूत है, वो किस तरीके से उसने लोगों को कितनी तरह से मतलब कितनी बुरी तरह से प्रभावित किया हुआ है है ना, कि लोग इस प्रथा, इस कुप्रथा से इतने ज़्यादा भयभीत हैं कि वो मतलब सवर्णों के सामने अपनी आवाज़ तक नहीं उठा सकते हैं। जाति प्रथा और छुआछूत के कारण अछूत किस दुर्दशा का शिकार हैं और वह पानी जैसी जीवन की बुनियादी ज़रूरत के लिए किस प्रकार सवर्णों की दया पर निर्भर हैं, इसे प्रेमचंद ने इस कहानी के द्वारा दिखाया है है ना, कि वो कितना भय खाते हैं इन सवर्णों से, उच्च जाति के लोगों से। तो एक तरह से ये जो जाति प्रथा है, जाति प्रथा है ना, ये जो जाति प्रथा है, छुआछूत है, ये एक तरह से क्या है है ना, इसका आधार क्या है? तो अमानवीय धार्मिक अवधारणा के आधार पर पुनर्जन्म, भाग्य, कर्मफल की एक झूठी कहानी तैयार करके निम्न जाति में जन्म लेने वाले लोगों का शोषण किया जाता है, है ना। पहले यही तो होता था कि धा, जो धार्मिक ग्रंथ होते थे उसके अनुसार ब्राह्मणों ने कह दिया कि हाँ ये जाति व्यवस्था है, है ना, इसके आधार पर ही जो है पुनर्जन्म के आधार पर, तुम्हारे कर्मफल के आधार पर ही जो है तुम्हें ये जन्म मिला है, अछूतों का जन्म मिला है। अगर तुम पूरी तरह से अच्छी तरह से हमारी सेवा करोगे, है ना, तो क्या होगा कि अगले जन्म में तुम्हें उच्च जाति में जन्म जन्म मिलेगा। तो ऐसी ऐसी जो है भ्रांतियाँ फैलाते थे ये लोग, उनके सामने बोलते थे ताकि वो लोग इससे प्रभावित हो, आकर्षित हो और फिर हम मतलब जो भी सेवा वगैरह का काम है अच्छी तरीके से करें। तो धर्म ग्रंथ धर्म ग्रंथों का हवाला देकर हिंदू धर्म ने जाति का निर्माण किया है। कहने का सीधा सीधा मतलब ये है, क्योंकि जो छुआछूत की प्रथा है, छुआछूत की प्रथा की निर्मित के कारणों पर ही प्रेमचंद ने इस कहानी के माध्यम से बताया है कि जो हिंदू धर्म है है ना, हिंदू धर्म जिस विचारधारा की उत्पत्ति है उसे समझना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
क्योंकि मानव मानव के बीच, है ना, मानव मानव के बीच ही तो असमानता और भेदभाव का विषैला बीज बोती है ये जाति प्रथा, ये छुआछूत, है ना, जिसके कारण आज तक जाति व्यवस्था न केवल कायम है, बल्कि छुआछूत के कारण देश की आबादी का एक चौथाई से ज़्यादा जनसंख्या अपनी ही भूमि पर बहिष्कृतों की तरह जीवन जीने के लिए बाध्य भी है है ना। तो अब क्या है कि इस, इसके कारण जो है भेदभावपूर्ण समाज रचना के लिए धर्म ग्रंथों का निर्माण निर्माण तक कर डाला है और उसी के आधार पर पुनर्जन्म, भाग्य, कर्म फल की एक झूठी कहानी तैयार कर दी गई है। तो धर्म ग्रंथों का हवाला देकर हिंदू धर्म ने न केवल जाति का निर्माण किया, बल्कि इंसानों को उच्च और निम्न श्रेणियों में विभाजित करके प्राकृतिक संसाधनों पर उनके अधिकारों को भी तय किया है। अछूतों को संपत्ति अर्जित करने और संपत्ति संग्रह करने तक का अधिकार नहीं है। कहते हैं कि उनके उनका जो है प्राकृतिक संसाधनों पर भी कोई अधिकार नहीं है। तो जो धर्म ग्रंथ है वो ये भी कहते हैं कि पिछले जन्म से किए गए बुरे कर्मों के कारण ही इस जन्म में व्यक्ति अछूत के रूप में जन्म लेता है। लेकिन अगर पुनर्जन्म के फलस्वरूप अब अछूत इस जन्म में तीनों उच्च वर्णों की सेवा करेगा, है ना, सेवा करेगा और बदले में उसको क्या मिलेगा? उत्पीड़न, शोषण, अभाव, अपमान और तिरस्कार झेलना पड़ेगा। तो ये क्या है? उसका अपना ही भाग्य है, है ना। तो हिंदू धर्मशास्त्र के अनुसार व्यवहार करने पर ही अछूत जो है अगले जन्म में उच्च जाति में जन्म ले सकता है। तो जिस कर्मफल पुनर्जन्म सिद्धांत ने वर्तमान जीवन में वर्तमान जीवन में दलितों को अभाव, अपमान और घृणा सहने के लिए मजबूर किया है, वह मानव निर्मित धर्म और शास्त्र का, शास्त्र की ही उपज है, जो मानव को न केवल गुलाम बनाए रखती है, बल्कि सदियों तक उसकी आर्थिक अधिकार का निर्धारण भी करता है। ठीक है, तो इसमें मेन पॉइंट्स क्या है कहने वाले, है ना। अगर जब भी जाति प्रथा या छुआछूत से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा तो हम क्या कहेंगे? पहला पॉइंट तो ये है कि इस कहानी में चित्रित घटना मात्र एक घटना या प्रसंग नहीं, बल्कि दलित जीवन दलित जीवन की त्रासदी की अभिव्यक्ति है, है ना। ये कहानी दलित जीवन की त्रासदी की अभिव्यक्ति है। और ये त्रासदी क्या है? ये त्रासदी है अछूतों को ठाकुर या साहू के कुएं से पानी लेने का अधिकार नहीं है। जाति प्रथा, तीसरा पॉइंट, जाति प्रथा और छुआछूत के कारण अछूत किस कुप्रथा, दुर्दशा का शिकार है और वो पानी जैसी जीवन की बुनियादी जरूरत के लिए किस प्रकार सवर्णों की दया पर निर्भर है, इसे भी प्रेमचंद ने इस कहानी के द्वारा दिखाया है। तो अमानवीय धार्मिक अवधारणा के आधार पर पुनर्जन्म, भाग्य, कर्मफल की एक झूठी कहानी तैयार करके निम्न जाति में जन्म लेने वाले लोगों का शोषण किया जाता है। धर्म ग्रंथों का हवाला देकर हिंदू धर्म ने जाति का निर्माण किया। प्राकृतिक प्राकृतिक संसाधनों पर निम्न जाति का कोई अधिकार नहीं। अछूतों को संपत्ति अर्जित करने और संपत्ति ग्रहण करने का भी कोई अधिकार नहीं। अछूतों को उच्च वर्गों की सेवा करना ही उनका धर्म है और बदले में अपमान, उत्पीड़न, शोषण, अभाव, तिरस्कार झेलना उनकी नियति। हिंदू धर्मशास्त्र के अनुसार अगर निम्न अछूत दलित जाति जाति व्यवस्था का पालन करती है, मनुस मनुस्मृति के अनुसार चलती है, ब्राह्मणों का कहा मानती है, तो वह अगले जन्म में उच्च जाति में जन्म ले सकता है।
अस्पृश्यता और गरीबी गरीबी का जो संबंध है वो एक सिक्के के दो पहलुओं जैसा है। दलित महिला सवर्णों द्वारा बलात्कार का शिकार इसलिए होती हैं क्योंकि मनुस्मृति ने उच्च जातियों को लिखित आदेश के रूप में ये बता दिया कि वो निम्न कि वो निम्न जातियों की स्त्रियों का यौन शोषण कर सकते हैं। उन्हें अब ये उनकी उनका जो है यौन शोषण करने का अधिकार पूरी तरह से मिल गया है, क्योंकि जो मनुस्मृति है वो हिंदू धर्म की क्या है, एक आचार संहिता मानी जाती है। तो उसमें बताए गए जो भी कानून है, विधान है, वो हज़ारों वर्षों से लोग जो ब्राह्मण है, जो है ना, जो मनुस्मृति को मानने वाले हैं, वो इसका पालन कर रहे हैं। तो इस अधिकार, प्रभुता और अहम के कारण आज भी सवर्ण पुरुष जो है वो दलित महिलाओं को भोग की वस्तु समझते हैं। तो ये दलित स्त्रियों की अस्मिता को नष्ट करके दलित समुदाय में हीन भावना पैदा कर, पैदा करने की कोशिश भी है, जिससे वो अधम स्थिति से ऊपर उठने का प्रयास ही ना कर सके, है ना। तो किस तरीके से ये पूरा जाल जो है बुना गया है गरीबों के लिए, अछूतों के लिए, दलित जाति की स्त्रियों के लिए। तो हम कह सकते हैं कि हिंदू धर्मशास्त्र के इस कर्मफल पुनर्जन्म सिद्धांत ने वर्तमान जीवन में दलितों को अभाव, अपमान और घृणा सहन करने के लिए मजबूर किया है। वह मानव निर्मित धर्म और शास्त्र की उपज है, जो मानव को न केवल गुलाम बनाकर रखती है, बल्कि सदियों तक उसकी आर्थिक उसके आर्थिक उसके आर्थिक अधिकारों का निर्धारण भी करती है। आशा करती हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.